तो गाइस मैंने Voter Id Card से रिलेटेड वीडियोस बनाया था, जैसे कि आप नया Voter Id Card कैसे अप्लाई कर सकते हो या फिर आप अपने Voter Id Card का स्टेटस कैसे चेक कर सकते हो। तो इन सभी वीडियोस के कमेंट बॉक्स में गाइस मुझे एक कमेंट भर भर के आ रहा है, सबका क्वेश्चन सेम है। उन लोगों का कहना है कि सर मैंने Voter Id Card अप्लाई कर दिया, मुझे किए हुए तीन महीने चार महीने हो चुके हैं, मेरा इपिक भी जनरेट हो गया, मतलब मेरा Voter Id Card बन गया है, लेकिन जब भी मैं उसको download करने की कोशिश करता हूँ या फिर मैं अपना स्टेटस चेक करता हूँ तो मुझे No Record Found दिखाता है। तो आज के इस वीडियो में गाइस हम लोग इसी प्रॉब्लम के ऊपर बात करने वाले हैं, ये क्यों हो रहा है और इसका सॉल्यूशन क्या है। तो चलो ज्यादा टाइम खराब ना करते वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाइस अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो और साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन करके ऑल पे सेट कर दो ताकि मेरे आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको मिलती रहे। मैं इसी टाइप की इन्फॉर्मेटिव कंटेंट्स लेकर आता रहता हूँ गाइस। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस ये जो प्रॉब्लम है वो सबके साथ नहीं आ रहा है, मेजोरिटी उन लोगों का है जो बिहार से, गोवा से, आसाम से या उत्तराखंड से, यानी कि इन चार स्टेट में से किसी एक से बिलोंग करते हैं, उनके साथ ये प्रॉब्लम ज्यादा देखने को मिल रही है। अब ये आप प्रॉब्लम इसको नहीं कह सकते हैं, गलती आप लोगों से ही हो रहा है। आप लोग क्या कर रहे हो कि आप वेबसाइट पर ध्यान नहीं दे रहे हो, वहां पे एक चीज चेंज हो गया है। पहले तो क्या था कि वेबसाइट के ऊपर एक ही जगह सभी लोगों का सारा काम हो जाता था, लेकिन अभी इन चारों स्टेट्स का वहां पे अलग कर दिया गया है, उसके लिए आपको एक अलग वेबसाइट के ऊपर रिडायरेक्ट किया जाता है। तो मैं अभी ये प्रैक्टिकली आपको करके दिखाऊंगा कि आप क्या गलती कर रहे हो और आपको क्या नहीं करना है, कैसे अपना स्टेटस चेक करना है, कैसे Voter Id Card को download करना है, ये सब कुछ अभी मैं आपको करके दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे स्क्रीन पे आपको मेरा मोबाइल दिख रहा होगा, मैं ये अपने फोन में करके आपको दिखा रहा हूँ, लेकिन अगर आप चाहो तो आप अपने मोबाइल में भी कर सकते हो, कंप्यूटर में भी कर सकते हो। प्रोसेस बिल्कुल सेम है, कोई चेंजेस नहीं है, आपको कहीं से भी कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। तो मैंने ये वेबसाइट ऑलरेडी ओपन कर रखा है, वैसे मैंने इसका डायरेक्ट लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया है, आप लोगों को पता भी होगा, मुझे पता है इस वेबसाइट के बारे में। तो आपको तो सबसे पहले इस वेबसाइट के ऊपर आ जाना है, एनवीएसपी के होम पेज के ऊपर आपको आ जाना है। यहाँ पे आने के बाद आप लोग क्या करते हो कि अगर आप लोग इपिक download करना चाहते हो तो यहाँ पे आप क्लिक करते हो ई इपिक download के ऊपर और download करने का प्रोसेस स्टार्ट कर देते हो। और जिनको अपना स्टेटस चेक करना होता है वो नीचे आते हैं और यहाँ पे ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस के ऊपर क्लिक करके अपने स्टेटस को चेक करने को कोशिश करने लगते हैं। लेकिन आप लोग यहाँ पे एक बात पे ध्यान नहीं देते हो, ऊपर में साफ साफ लिख के आ रहा है for form submission for Assam, Bihar, Goa and Uttarakhand please click on this link. नीचे आपको एक लिंक दिख रहा होगा, ठीक है। आप अगर इन चारों में से किसी एक स्टेट से बिलोंग करते हो तो आपके Voter Id Card का सारा काम यहीं पे होगा। अगर आप डायरेक्ट यहाँ पे करने का कोशिश करोगे तो आपको No Record Found ही दिखाएगा। अगर आप इन चार स्टेट में से किसी और अलग स्टेट से बिलोंग करते हो तो आप अपना सारा काम यहीं से कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर आप इन चारों में से किसी भी एक स्टेट से बिलोंग करते हो तो आपको इस लिंक को ओपन कर लेना है। आपको मैं यहाँ पे एक सर्च करके प्रैक्टिकली दिखा देता हूँ कि कैसे मुझे यहाँ पे No Record Found दिखाएगा, क्योंकि मैं बिहार से हूँ और वापस मैं जब इस लिंक को ओपन करके यहाँ से ट्राई करूंगा download करने का तो मुझे यहाँ पे download करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो चलो नीचे आते हैं, ई इपिक download के ऊपर क्लिक करते हैं। सबसे पहला काम हमें क्या करना होता है कि लॉगिन कर लेना होता है। सबसे पहले मैं यहाँ पे लॉगिन कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पे लॉगिन कर लिया है। लॉगिन करने के बाद मैं यहाँ पे download ई इपिक के ऊपर से फिर से क्लिक करता हूँ और अपने इपिक को download करने का ट्राई करता हूँ। चलिए मैं यहाँ पे अपना EPIC Number डाल देता हूँ, यहाँ से स्टेट चूज कर लेंगे अपना और सर्च के ऊपर क्लिक कर देंगे। आप लोग देख सकते हो क्लियरली यहाँ पे मुझे No Record Found For The Given EPIC Number लिख के आ रहा है, ठीक है। अब यही काम हम उस लिंक के ऊपर क्लिक करके करने का ट्राई करेंगे, ठीक है। मैं बैक आ जाता हूँ। बैक आने के बाद यहाँ पे मुझे इस लिंक के ऊपर क्लिक करना है।
एक नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे भी आपको सबसे पहले लॉगिन ही करना है। चलिए मैं यहाँ पे भी लॉगिन कर लेता हूँ पहले। तो मैंने यहाँ पे लॉगिन कर लिया। लॉगिन करने के बाद मैं सेम इपिक यहाँ पे डाल के और डाउनलोड करने का ट्राई करता हूँ। इपिक डालने के बाद यहाँ से स्टेट चूज कर लेंगे और सर्च के ऊपर क्लिक कर देंगे। अब देख सकते हो आप यहाँ पे मुझे मेरा डाटा शो करने लगा है। यहाँ पे जो भी मेरे Voter Id Card का डिटेल्स वगैरह है सब यहाँ पे मुझे दिखाया जा रहा है। मतलब कि मेरा जो डाटा है वो एनवीएसपी वेबसाइट के ऊपर में अवेलेबल है, लेकिन आप लोग गलत जगह से चेक कर रहे थे उसको, इसलिए आपको डाटा नहीं दिखा रहा था वहां पे, ठीक है। चलिए मैं इसको डाउनलोड करके भी दिखा देता हूँ। सेंड ओटीपी के ऊपर क्लिक करेंगे, आपका जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर रहेगा उसके ऊपर आपको ओटीपी आ जाएगा। वो ओटीपी आपको यहाँ पे फिल कर देना है और फिल करने के बाद वेरीफाई के ऊपर जैसे आप क्लिक करोगे आपका जो Voter Id Card है वो डाउनलोड हो जाएगा। तो मेरा ओटीपी आ चुका था, चलिए मैंने ओटीपी यहाँ पे डाल दिया। वेरीफाई के ऊपर क्लिक करेंगे और ये देख सकते हैं आप OTP verification done successfully, download EPIC का ऑप्शन आपको दे दिया है। यहाँ पे मैंने अपने डाउनलोड भी कर लिया, ठीक है। तो ये रहा मेरा Voter Id Card का ई EPIC इलेक्ट्रॉनिक वर्जन। तो इस तरीके से आप भी अपने Voter Id Card को डाउनलोड कर सकते हो, या फिर अभी नहीं बना है बना है आप उसका स्टेटस चेक कर सकते हो। जो भी प्रोग्रेस होगा वो आपको दिखा देगा। अगर आप इन चारों में से किसी एक स्टेट से बिलोंग करते हो तो आपको ऐसा ही चेक करना होगा, ठीक है। तो चलिए आप लोगों में से जितने भी लोग ऐसे हैं जो गलत तरीके से चेक कर रहे थे, जिनका epic generated हो चुका है या फिर तीन चार महीने हो चुके हैं अप्लाई किए हुए, वो अगर आप लोग उस तरीके से चेक कर रहे थे जैसे पहले किया जाता था, तो आप इस तरीके से चेक करो, आपका जो प्रोग्रेस है वो आपको दिख जाएगा। अगर बन गया तो आपको भी डिटेल वहां पे आपका दिख जाएगा, ठीक है। और अगर आप लोगों में से कुछ लोगों का ऐसा भी हो रहा है कि इन स्टेट्स के अलावा किसी अदर स्टेट से बिलोंग करते फिर भी No Record Found आ रहा है, या फिर इन चारों स्टेट्स के अंदर होते हुए भी टाइम होने के बावजूद भी आपको यहाँ पे No Record Found ही आ रहा है, तो आपको थोड़ा सा वेट कर लेना होगा। क्योंकि मैं अपने Voter Id Card रिलेटेड वीडियो के हर एक वीडियो में ये बात आपको बताता हूँ कि Voter Id Card के काम में आपको यहाँ पर समय लगता है। तीन चार महीने का जो टाइम है वो इनफ होता है। इतने दिन में आपका जो भी प्रोग्रेस रहेगा आपको दिख जाएगा। आपका एक से डेढ़ महीने के अंदर मैं आपको मैक्सिमम मैं बता रहा हूँ, एक महीने के अंदर अंदर आपका जो भी प्रोग्रेस होता है, नया फॉर्म जब आप अप्लाई करते हो तो उसका जो भी स्टेटस होगा, एक्सेप्ट होगा, रिजेक्ट होगा, जो भी होना होगा वो आपको एक महीने के अंदर अंदर में आपको पता चल जाएगा। तो इसमें आपको परेशान नहीं होना है। तो उम्मीद करता हूँ गाइस आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, जानकारी पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी गाइस तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल पर ना सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ फिर से अगली वीडियो में।